नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel TotalGyan में। दोस्तों, अगर आपके घर में गरीबी है और आप अपने घर की गरीबी दूर करना चाहते हैं तो चावल का यह अद्भुत उपाय आपके घर की गरीबी दूर कर सकता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप अपने घर से नकारात्मक ऊर्जा, अपने घर से गरीबी दूर करना चाहते हैं तो यह आज का वीडियो आखिर तक जरूर देखते रहें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप Vastu Shastra और ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, शास्त्रों में पूजा के समय चावल के इस्तेमाल को बेहद ही शुभ माना जाता है, क्योंकि चावल देवी देवताओं को अर्पित किए जाते हैं जो कि पूजन कार्यों को पूर्ण करने में मदद करते हैं। इतना ही नहीं, किसी को भी तिलक लगाते समय चावल का उपयोग किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि चावल का ये उपाय आपके घर की गरीबी को भी दूर करने में कारगर उपाय साबित हो सकता है, और वो कैसे हो सकता है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, भगवान शिव को सोमवार के दिन चावल चढ़ाना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन उस वक्त इस बात का ध्यान रखना जरूर होता है कि चढ़ाए जाने वाला चावल टूटा ना हो। अगर आप मनचाही नौकरी पाना चाहते हैं तो इसके लिए भी आप चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं। मीठे चावल बनाकर कौवों को खिलाने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अगर आप पैसों से संबंधित किसी भी तरह की परेशानी झेल रहे हैं तो ऐसे में आप किसी एकांत शिवलिंग के पास जाकर बैठ जाएं और भगवान शिव को एक मुट्ठी भर चावल चढ़ा दें। इसके बाद बचे हुए चावलों को किसी ज़रूरतमंद या गरीब को दान कर दें। यह उपाय आप पूर्णिमा के बाद आने वाले सोमवार के दिन कर सकते हैं और ऐसा आप लगातार पाँच सोमवार करें। इससे आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। वहीं आपके घर में पितृदोष के चलते किसी समस्या से आपको जूझना पड़ रहा है तो ऐसे में पितृदोष को दूर करने के लिए आप चावल की खीर तथा रोटी कौवों को खिला सकते हैं। इससे आपके पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी और आपके सभी काम आराम से बनेंगे। दोस्तों, सोमवार के दिन जो अर्पित करने से भी आपकी अधिक सुख प्राप्त होते हैं। दोस्तों, ये ज्ञानवर्धक वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसी ही ज्ञान से भरपूर वीडियो देखने के लिए आप हमारे YouTube channel TotalGyan को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप हमारे YouTube channel पर ऐसे ही वीडियो देखते रहें और अपने ज्ञान के भंडार को बढ़ाते रहें। हमारे आज के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।